स्रिमान स्रिपाद नायक जी, डक्टर नगेंद्र जी, पुझ बाबा रामदेव जी, पुझ आत्म प्रियनन जी, आधनिय हंसा जी, सचीव स्रिमान सन्याल जी, और देश भर में, और विश्व भर में, योग से जुड़े हुए, सभी महनुभाव, आज, कभी किसी ने सोचा होगा, कि राजपथ भी, योग पथ बन सकता है, योएनों के द्वारा, आज, अंतर राष्टिय, योग दिवस का आरंब हो रहा है, लेकिन मैं मानता हूँ, आज, 21 जून से, अंतर राष्टिय, योग दिवस से, न सिरफ एक दिवस मनाने का प्रारंब हो रहा है, लेकिन, शांती, सद्भावना, इस उन्चाईयों को प्राप्त करने के लिए, मानव मन को, ट्रेनिंग करने के लिए, एक नए यूग का आरंब हो रहा है, कभी कभार, बहुत सी चीजों के प्रती, अज्ञानतावस, कभी कुछ विक्रुतियां आ जाती है, सद्धियों से ये परंपरा चली है, काल करम में, बहुत सी बाते उसमें जुड़ी हैं, मैं आज ये कहना चाहूंगा, कि सद्धियों से, जिन महापुरुषों ने, जिन रुशियों ने, जिन मुनियों ने, जिन योग गुरु ओने जिन योग सिक्षक ओने जिन योग अभ्यासु ने सद्यों से इस परंपरा को निभाया है आगे बढ़ाया है उसमें विकास के किंद बिंदु जोड़े भी है मैं आज पूरे विश्व के ऐसे महनुभाव को आदर पुरुवक नमन करता हूँ और मैं उनका गवरव करता हूँ ये सास्त्र किस भूभाग में पादा हुआ किस भूभाग तक फैला मैं समझता हूँ मेरे लिए उसका ज़्यादा महत्व नहीं है महत्व इस बात का है कि दुनिया में हर प्रकार की क्रांती हो रही है विकास की नईने उंचाईयों पर मानव पहुँच रहा है टेकनलोजी एक प्रकार से मनुष्य जीवन का हिस्सा बन गई है बाकी सब बढ़ रहा है बाकी सब तेज गती से बढ़ रहा है लेकिन कहीं ऐसा तो नहो के इनसान वही का वही रह जाए अगर इनसान वही का वही रह गया और विश्व में ये सारी विवस्ताई विक्सित हो गई तो ये मिसमाच भी मानव जात के लिए संकट का कारण बन सकता है और इसलिए आवशक हैं कि मानव का भी आंतरिक विकास होना चाहिए उतकर्ष होना चाहिए आज विश्व के पास योग एक ऐसी विद्या है और जिसमें विश्व के अनेक भूभागों के अनेक रंग वाले लोगों ने अनेक परंपरा वाले लोगों ने अपना अपना योगदान दिया है उन सबका योगदान स्विकार करते हुए अंतर मन को कैसे विक्सित किया जाएं अंतर उर्जा को कैसे ताकत वर बनाया जाएं मनुश तनाव मुक्त जिंदगी से मुक्त हो करके शांति के मार्क पर जीवन को कैसे प्रसस्त करें ज्यादा तर लोगों के दिमाग में योग यानि एक प्रकार से अंग मर्दन का कारकम है मैं समझता हूँ ये सबसे बड़ी गल्ती है योग ये अंग उपांग मर्दन का कारकम नहीं है अगर यही होता तो सरकस में काम करने वाले बच्चे योगी कहे जाते और इसलिए सिर्फ सरीर को कितना हम लचिला बनाते हैं कितना मोड देते हैं वो योग नहीं है हमने कभी कबार देखा है संगीत का बड़ा जलसा चलता हो और संगीत का जलसे के प्रारम में जो बाद्य बजाने वाले लोग हैं वो अपने अपने तरीके से ठोक पिट करते रहते हैं कोई तार ठीक करता है कोई तबला ठीक करता है कोई धोल ठीक करता है पांच मिनिट साथ मिनिट लगता है और जो दर्शक होते हूं को कभी लगता है यार शुरू कब करेंगे जिस प्रकार से संगीत शुरू होने से पहले ये जो ताल्ठोक का कारकम होता है और बाद में एक सुरीला संगीत निकलता है ये ताल्ठोक वाला कारकम पूरे संगीत समारों में बहुत छोटा होता है ये आसन भी पूरी योग अवस्था में उतना ही उसका हिस्सा है बाकी तो यात्रा बड़ी लंबी होती है और इसलिए उसी को जानना और पहचानना आवश्चक हुआ है और हम उस दिशा में ले जाने के दिशा में प्रयत न रहते हैं मैं आज यूनों का अभारी वेक्त करता हूं दुनिया के 193 कंट्रीज का अभारी वेक्त करता हूं कि जिनोंने सर्वसंबती से इस प्रकार के प्रस्ताव को पारिद किया और मैं 177 कंट्रीज का अभारी वेक्त करता हूं कि जिनोंने कोस्पंध बन करके योग के महत्माई को स्विकारा और आज सूरत की पहली किरन जहां से प्रारंब हुई और 24 गंटे के बाद सूरत की आखरी किरन जहां पहुचेगी सूरत की कोई किरन ऐसी नहीं होगी सूरत की कोई आत्रा ऐसी नहीं होगी कि जिसे इन योग अभ्यासियों को आसिरवाद देने का आउसर न मिला हो पहली बार दुनिया को शिकार करना होगा कि आज अब ये सूरत योग अभ्यासियों के यहां से कभी घलता नहीं है वो पूरा चक्र जहां सूरत जाएगा वहाँ योग अभ्यासियों मौजुद होगा ये आज दुनिया में पहुँच चुका है मन बुद्धि शरीर आत्मा ये सभी संतुलित हो संकलित हो सहज हो इस अवस्था को प्राप्त करने में योग की बहुत बड़ी भूमिका होती है मैं आज इस महान परवके प्रारंप के समय ये सिर्फ पर सिरफ मानव कल्यार का कारकम है तनाव मुक्त विश्व का कारकम है प्रेम शांती और एकता सद्भावना का संदेश पहुचाने का कारकम है और जिसें जीवन में उतारने का कारकम है मैं इस कारकम के लिए रवे से बहुत बहुत सुब कामनाई देता हूँ और आज पूरे हिंदुस्तान में हर गली महले में जो योग का माहौल बना है उस माहौल को हम निरंतर आगे बढ़ाएंगे इसी एक पेक्षा के साथ आप सब को मेरी बहुत बहुत सुब कामनाई